हेलो फ्रेंड्स, आप पढ़ने जा रहे हैं Class 8 का Chapter 15 सूर के पद के लघु उत्तरीय क्वेश्चन आंसर। आप इसके very short question answer part 1 में देख चुके हैं, ये पार्ट 2 है। तो वही है, सबसे पहले लेखक पता होना चाहिए, लेखक इनके सूरदास जी हैं। और पहला लघु उत्तरीय क्वेश्चन है, बालक श्री कृष्ण किस लोभ के कारण दूध पीने के लिए तैयार हुए? तो उत्तर है, दूध पीने से उनकी चोटी बलराम भैया की तरह हो जाएगी, इस लालच में बालक श्री कृष्ण दूध पीने के लिए तैयार हुए, क्योंकि वे भी अपनी चोटी बलराम भैया की तरह मोटी और बड़ी करना चाहते थे। अगला क्वेश्चन है, तै ही पूत अनोखो जायो पंक्ति में ग्वालन के मन में कौन सा भाव मुखारित हो रहा है, कौन से भाव है? तो तै ही पूत अनोखी जायो पंक्ति में ग्वालन के मन में यशोदा के लिए कृष्ण जैसा पुत्र पाने की एक ईर्ष्या का भाव और कृष्ण के माखन चुराने पर क्रोध के भाव मुखारित हो रहे हैं। दो बातें हो रही हैं, ईर्ष्या एक तो हो रही है और दूसरा क्रोध का भाव मुखारित हो रहा है। तीसरा क्वेश्चन है, दूसरे पद को पढ़कर बताइए आपके अनुसार उस समय श्री कृष्ण की उम्र क्या रही होगी। जो कहते हैं ना, आपने दोहा तो पढ़ा ही है, तो उत्तर है, दूसरे पद को पढ़ने से लगता है कि उस समय श्री कृष्ण की उम्र 4 से 7 साल रही होगी, तभी उनके हाथ छोटे-छोटे हैं। छोटे-छोटे हाथों से सावधानी बरतने पर भी उनके हाथ से मक्खन बिखर जाता है। ये काम तो केवल 4 से 7 साल की आयु के बच्चे ही करते हैं। अब है दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन आंसर, श्री कृष्ण अपनी चोटी के विषय में क्या-क्या सोच रहे हैं बच्चों, बताइए। उत्तर है, श्री कृष्ण अपनी चोटी के विषय में सोच रहे हैं कि उनकी चोटी भी बलराम भैया की तरह मोटी और लंबी हो जाए, पहले तो ये सोचते हैं। फिर वे नागिन जैसी लहराए, ये भी सोचते हैं। अगला क्वेश्चन है, गोपियां यशोदा से किसकी शिकायत करती हैं और क्यों? दो क्वेश्चन पूछे हैं मैंने। या ये भी कह सकते हैं शिकायत को कि गोपियां किस प्रकार का उलाहना दिया। तो उत्तर है, गोपियां श्री कृष्ण से शिकायत करती हैं कि कृष्ण चोरी छिपे घर में घुसते हैं। दूसरी शिकायत क्या कि किवाड़ खोलकर दूध दही स्वयं खाते हैं और अपने मित्रों को भी खिलाते हैं। तीसरी शिकायत की ओखल पर चढ़कर छीके से मक्खन उतार कर खाते हैं और गिरा भी देते हैं। फिर अगली शिकायत क्या करती है, बार बार शिकायत करने पर भी यशोदा मैया अपने पुत्र को मना नहीं करती, ये भी उसे ताना मारती हैं, ये भी उलाहना देती है कि हम तुझे बार बार बताते तेरा बेटा ये करता है वो करता है, लेकिन तू फिर भी उसे समझाती नहीं है। तो ये उलाहना भी गोपियां ग्वालिन मैया यशोदा को देती हैं। अगला क्वेश्चन है, कृष्ण माखन चुराते समय थोड़ा सा माखन बिखेर क्यों देते होंगे, सोच के बताइए बच्चों। तो उत्तर है, कृष्ण माखन चुराते समय थोड़ा सा मक्खन बिखेर इसलिए देते होंगे कारण क्या है? श्री कृष्ण के ऊँचे टंगे चीके से माखन चुराने में दिक्कत होती है, क्योंकि उनकी लंबाई छोटी है, उनका कद छोटा है, उनकी एज कम है। एक तो ये कारण हो सकता है। दूसरा, वो कद में छोटे हैं। तीसरा, माखन चीका चीके पर टंगा होता है, इसलिए चुराते समय माखन गिर जाता है, ऊंचाई में है, निकालते समय थोड़ा बहुत नीचे गिर जाता है। अगला, उनके हाथ बहुत नन्हे हैं, छोटे छोटे हाथ हैं, चार या सात साल के वो हैं, तो माखन पूरा उनके हाथ में आ ही नहीं पाता तो गिर जाता है। और अगला है, स्वयं तथा साथियों को खिलाने में उन्हें बहुत मज़ा आता है, इसलिए वो उनके लिए थोड़ा सा मक्खन नीचे गिरा देते होंगे। ये सब रीजन रहे होंगे। अगला क्वेश्चन है, दोनों पदों में से आपको कौन सा पद सबसे अच्छा लगा और क्यों? इसका आंसर मैंने नहीं लिखा, ये आंसर आपने खुद लिखना है, क्योंकि आपको कौन सा पद अच्छा लगा। अब ये तो आप ही की पसंद है, मेरी पसंद तो अलग, आपकी पसंद अलग भी तो हो सकती है। तो आप मुझे कमेंट में इतना तो ज़रूर बता दीजिएगा कि आपको कौन सा पद अच्छा लगा और क्यों लगा, ये बताएं तो ज़्यादा अच्छा है। अगर नहीं बता पाएंगे तो फिर मैं बताऊंगी क्यों लगा।